नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक हेल्थ वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे urticaria के बारे में। urticaria मतलब hives, जिसको हम हाइव भी बोलते हैं, urticaria उसका नाम है। urticaria क्यों होता है, इसके कारण क्या है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, urticaria का सिम्टम क्या है और urticaria के treatment हमारे सामने कौन-कौन सी चीज़ें हैं, सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में हम देंगे, तो वीडियो में बने रहना। तो चलिए शुरू करते हैं urticaria के कारण। urticaria और हाइव क्यों होता है? urticaria या हाइव बहुत सिंपल सी बात है, पिक्चर आप देख सकते हो। इसमें क्या होता है, शरीर के अलग-अलग हिस्से में स्किन के ऊपर आप देखेंगे लाल कलर का ऐसा, स्ट्रक्चर, ऐसे फुल सूजन हो जाना और लाल कलर का ऐसे, स्ट्रक्चर बन जाता है, सूजन हो जाए, जैसे कि एलर्जी। मगर एलर्जी में जो डॉट्स होते हैं, जो, जो, आ, बहुत छोटे-छोटे होते हैं, यहाँ पे urticaria में बहुत ज़्यादा जगह देके ऐसे हो जाता है स्ट्रक्चर, जैसे कि लगेगा कि थोड़ा बहुत जलने के बाद जैसा होता है वैसा, और फीलिंग भी जलने जैसा भी होता है। तो ये हाइव और urticaria क्यों होता है, इसके लिए अलग-अलग कारण है। पहले एलर्जिक, एलर्जी के कारण ऑब्वियसली urticaria हो सकता है। ये खाने से हो सकता है, किसी भी प्रकार का खाना हो जाए या फिर किसी प्रकार के दवा से भी किस, कुछ कुछ इंसान में, लोगों में urticaria और एलर्जी की वजह से urticaria होता है। सेकंड है non allergic urticaria. Non allergic भी होता है, जैसे कि मान लो कि कुछ लोग में अगर ज़्यादा धूप में वो चले जाते हैं तो वहाँ पे हो सकता है, धूप भी मतलब हीट एक ट्रिगर है, कोल्ड ठंड में भी ये हो सकता है ट्रिगर है, पानी मतलब अगर आप बहुत देर से शावर में स्ना, जो है आप नहा रहे हो, वहाँ पे भी पानी के चलते शावरिंग के टाइम वहाँ पे भी ये हो सकता है, ट्रिगर बन सकता है। प्रेशर चेंज, अब जब भी एल्टीट्यूड चेंज करते हो, पहाड़ में जा रहे हो, अब एल्टीट्यूड चेंज कर रहे हो, वहाँ पे भी हो सकता है। तो ये नॉन एलर्जिक ट्रिगर है। तीसरी प्रकार का जो ट्रिगर है, कोई ना कोई अंडरलाइंग कंडीशन, मेडिकल कंडीशन, जैसे कि मान लो ऑटो इम्यून डिजीज, ठीक है, वायरल और बैक्टीरियल कुछ इन्फेक्शंस में ये हो सकता है, ठीक है, या फिर थायराइड की प्रॉब्लम में भी जो है urticaria हो सकता है। तो ये अलग-अलग चार प्रकार के कारण हैं जिसके चलते urticaria या फिर hives हो सकता है। अब बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। आप तो, आपने तो जो पिक्चर है वो देखे ही होंगे, तो पिक्चर में आपको देखने को मिलेगा कि ये जो बहुत जगह फैल जाता है शरीर के अलग-अलग हिस्से में, स्किन के ऊपर। मैकेनिज्म क्यों urticaria होता है? देखो urticaria होता है, अगेन यही बात है कि किसी भी प्रकार का ऐसा जो hives हो, जो लाल कलर का रैश हो जाना, स्ट्रक्चर आना शरीर के ऊपर, ये शरीर की इम्यून सिस्टम की ही कारण होता है। इम्यून सिस्टम का बहुत बड़ा रोल होता है टू फाइट अगेंस्ट इन्फेक्शंस या फिर फॉरेन पैथोजेंस। मगर ये इम्यून सिस्टम का एक साइड और डाउन साइड है जहाँ पे इम्यून सिस्टम अगर ज़रूरत से ज़्यादा एक्टिव हो जाता है तो कुछ ना कुछ बीमारी, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करता है। अब बात ये होता है कि इम्यून सिस्टम के अलग-अलग प्रकार के कोशिका है, उसमें एक प्रकार के कोशिका है मास्ट सेल। मास्ट सेल्स ना एक बलून की तरह स्ट्रक्चर है जिसके अंदर बहुत सारा चीज़ें फील्ड होता है, जो केमिकल फैक्टर्स जैसे कि हिस्टामिन, ल्यूकोट्रीन्स, प्रोस्टाग्लैंडिन्स, अलग-अलग चीज़ें ऐसा रहता है, ठीक है। तो ये हिस्टामिन पर्टिकुलरली मास्ट सेल के अंदर बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो जब क्या होता है, जब भी प्रेशर चेंज होता है या फिर मान लो कि हीट टेम्परेचर चेंज होता है, हीट या कोल्ड, ये सारे के सारे चीज़ों के कारण, या फिर कोई ना कोई पोल, आप आप जा रहे हो किसी फॉरेस्ट, आप आप घूमने गए हो कहीं पे फॉरेस्ट में, जंगल में, वहाँ पे कोई फ्लावर है, फ्लावर की कुछ चीज़ें आप शरीर में अंदर ले लिया, उस वो एक एलर्जन है, उसके चलते भी मैस्ट सेल जो है वो एक्टिव हो जाता है। मैस्ट सेल जब एक्टिव हो जाता है तब वो हिस्टामिन को रिलीज़ कर देता है, खुद को ओपन करके हिस्टामिन को रिलीज़ कर देता है शरीर में। जब भी हिस्टामिन को रिलीज़ किया जाता है, हिस्टामिन, ल्यूकोट्रिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, ये सारे अलग अलग जो केमिकल्स है, इसका काम ही ये होता है एनाफाइलैक्सिस को ट्रिगर करना। एनाफाइलैक्सिस एक मेडिकल टर्म है, उसमें क्या होता है बेसिकली देखो, एयरवे कंस्ट्रिक्शन, वेजोडायलेटेशन, मतलब हमारे जो सांस लेने के एरिया है ट्रैकिया, ये कंस्ट्रिक्ट हो जाए, जितना जगह होता है उससे कम हो जाएगा, कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा, तो आपको सांस फूल सकता है सेवियर केसेस में। मगर जनरली hives में, urticaria में सांस फूलना बहुत रेयर है। क्या होता है यहाँ पे सेकेंड थिंग, जो वेजोडायलेटेशन, मतलब आपके ब्लड वेसल्स जो है वो डायलेट हो जाता है और उसका जो दीवार है, दीवार का जितना मतलब दीवार लीक हो जाता है, दीवार लीकेज होने से कारण ब्लड जो है बाहर आने लगता है और उसके चलते वहाँ का जो स्किन है वो लाल कलर का, फिर धीरे धीरे वो क्लॉट बन गया, तो वो सारी चीज़ हो सकता है। तो ये मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। हिस्टामिन के रिलीज होने के कारण स्किन के ऊपर आप देखोगे कि सूजन हो जाता है लाल कलर का, इचिंग, थोड़ा बहुत इचिंग भी रहता है, खुजली जैसा, और बर्निंग, ऐसा लगेगा कि जल रहा है, तो ऐसा सेंसेशन रहेगा। अब बात करते हैं urticaria के सिम्टम के बारे में। urticaria या फिर hives के सिम्टम देखो तो रेज्ड रेड, लाल रंग का ऊंचा ऊंचा ऐसे स्किन के ऊपर स्ट्रक्चर देख सकते हो आप इमेज में, यहाँ पे हम लगा दिए, ये ऐसा देखने को लगेगा। यहाँ पे आपको लगेगा ये जो एलर्जी के साथ प्राइमरी डिफरेंस, एलर्जी में जो स्ट्रक्चर्स यहाँ पे दिखते हैं बहुत ही छोटे छोटे हैं और यहाँ पे urticaria में बहुत ज़्यादा जगह बड़ा स्ट्रक्चर्स आपको दिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो होगा आपके खुजली जैसा, खुजली होगा, वहाँ पे जलने का सिम्टम रहेगा और सूजन तो यहाँ पे रहेगा ही, ठीक है। और एक बात करते हैं, ये जो symptoms है urticaria की, ये बहुत ज़्यादा दिन तक रहता नहीं है। जनरली आ, ये एक दो दिन या फिर कुछ दिनों तक रहकर खुद ब खुद ठीक होने लगता है। बॉडी जब हिस्टामिन रिलीज करना बंद कर दे ठीक हो जाता है। मगर अगर जिस चीज़ से ये ट्रिगर हो रहा है आप उस चीज़ को बार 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 दोहराते रहेंगे तो ये चीज़ कम होने की नाम नहीं लेगा। क्योंकि मान लो कि अगर टेम्परेचर चेंज, ज़्यादा टेम्परेचर धूप के वजह से आपको होता है तो आपको धूप से उस जगह को बचा के रखना है। जब आप उसको बचा के रखेंगे धूप से तो ऑटोमेटिकली वो चीज़ धीरे धीरे ठीक होने लगेंगे। अब सेवियर केसेस में सिम्टम क्या जाता है, एनाफाइलैक्सिस का जो सेवियर सिम्टम है वो होता है एयरवे कंस्ट्रिक्शन, सांस फूलना, मतलब सांस लेने में दिक्कतें होंगी। और उसके साथ साथ बॉडी के अलग अलग हिस्सा जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, जिस जो आंख, देखिए बॉडी के मोस्ट ऑफ द पार्ट जो स्किन से कवर होता है, मगर आंख स्किन से कवर नहीं तो मुंह के अंदर जो स्किन नहीं है तो म्यूकस, तो म्यूकस मेम्ब्रेन में भी वो लाल कलर का आपको देखने को मिलेगा। तो म्यूकस मेम्ब्रेन में भी सूजन जैसा होगा, लाल कलर का स्ट्रक्चर आपको देखने के मिलेगा। और सांस लेने में दिक्कतें होना और मुंह, ये जो लिप है ये और टंग, जीभ दोनों सूजन के तरफ फूल जाना, ये भी एक सिम्टम होगा और ये ज़्यादा जानलेवा माना जाता है क्योंकि एनाफाइलैक्सिस, एनाफाइलैक्सिस की ये एक प्राइम सिम्टम है। जब एनाफाइलैक्सिस के symptoms आने लगेंगे तो वो सीवियर सिम्टम कहलाता है इन urticaria. मगर जनरल केसेस में स्किन में ही रैश तक ही रहता है और यहाँ तक अगर चला आता है तो वहाँ पे आपको इमीडिएट हॉस्पिटलाइज होना है, अटेंशन चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं urticaria के treatment के बारे में। urticaria treatment क्या है, मतलब hives की treatment. तो यहाँ पे treatment मतलब पहला जो है यहाँ पे बहुत ही सपोर्टिव केयर, मतलब आपको पहले ये जानना है किस चीज़ से urticaria ट्रिगर हो रहा है। जिस भी चीज़ से urticaria ट्रिगर हो रहा है उस चीज़ को हटाना है, उसको रखना नहीं है, ठीक है। देखना है कि वो चीज़ ना रहे आपके सर्कुलेशन में, उससे ही देखेंगे तो धीरे धीरे आप ठीक होने लगेंगे, बॉडी ऑटोमेटिकली खुद को ठीक करने लगेगा। उसके साथ साथ जो मेडिकेशन चाहिए, सेकंड जो या treatment आपको बताएंगे मेडिकेशन, वो anti histamine drugs. Anti histamine बहुत प्रकार के होते हैं, जैसे कि सेट्रिजिन हो गया, मोंटेलुकास्ट की तरह अलग अलग हो गया, वो सारे ड्रग्स चलेगा। सेट्रिजिन से ही ये काम चल जाता है। और अगर बहुत सेवियर केसेस हो, एनाफाइलैक्टिक रिएक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है, सांस लेने में दिक्कतें हो रहे हैं, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड की इंजेक्शन देना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये तीन अलग अलग सिचुएशन है। और बहुत ही जानलेवा सिचुएशन जब पेशेंट को कुछ मतलब, अ, सांस नहीं ले पा रहे हैं और इंटरनली भी देखा जा रहा है कि एनाफाइलैक्सिस बहुत ज़्यादा फैल रहा है, तब जाके हो सकता है तो एपिनेफ्रिन का भी इंजेक्शन देना पड़ सकता है इन हॉस्पिटल सेटिंग। तो एपिनेफ्रिन का इंजेक्शन देना या फिर कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स की इंजेक्शन देना ये हॉस्पिटलाइज सेटिंग्स में किया जाता है अगर hives बहुत सीवियर मात्रा ले ले तो, ठीक है। तो ये सारे सारे चीज़ें हो गया urticaria causes, mechanism of action, symptoms और treatment. आशा करते हैं video आपके लिए हेल्पफुल रहा। video अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे video आपको मिलता रहे। Thank you.